नमस्कार मैं भारती चाहो और आप देख रहे हैं फैक्ट इंडिया स्पोर्ट्स टीम इंडिया वर्ल्ड कप 2023 में अपने अभ्यान की शुरुवात रवीवार को आउस्ट्रीलिया के खिलाब मैच से करेगी या मुकाबला चेनने में खेला जाएगा टीम इंडिया इस एहम मुकाबले में बुलंद होसलों के साथ उतरेगी क्योंकि हाली में समाप्त हुई तीन मैचों की वंडे सीरीज में टीम इंडिया ने आउस्ट्रीलिया को दो एक से शिकस्ती थी टीम इंडिया ने सीरीज के पहले दो मैचों में जीत हासिल की थी या कमाल टीम इंडिया ने तब किया जब रोहिट चर्मा और विराट कोली ये से दिगज नहीं थे उन्होंने शुरुवाती दो मैचों के लिए अराम दिया गया था केल राहुल टीम की कप्तान थे हाला की अब तक नया टुनामेंट है और टीम इंडिया तरो ताजा होकर मैदान पर उतरेगी इस मुकाबले के लिए कप्तान रोहिट चर्मा की सबसे बड़ी टेंशन ये होगी कि वो प्लेइंग 11 में किन खिलाडियों को जगा दे और किसे बाहर रखे रोहिट अगर इस मुकाबले में तीन स्पिनर और दो तेज गेंद बाजो की कॉम्बिनीशन के साथ उतरते हैं तो अनुभवी पेसर मुहमत शमी को बाहर बैठना पर सकता है इस पिनरों में आर अश्विन, रविंद्र जटेजा और कुल्दीब यादब खेल सकते हैं वही मुहमत सराज और जस्प्रीद भुम्डा टीम के दो पेसर्स हो सकते हैं अश्वीन को खेलना और इस वज़े से तैमाना जा रहा है क्योंकि उन्होंने शुक्रुवार को जम कर प्रैक्टिस किया है उन्होंने नेट्स में बल्ले बाजी भी की इसके अलावा डेविड वार्न और इस्टिव स्मित के खिलाप उनका रिकॉर्ड भी शानदार रहा है इस मुकाबले से पहले कुल्दीब रोहित की टेंशन जरूर बढ़ा रहे होगे दरअसल कुल्दीब अगर मैदान पर उतरते हैं तो रोहित की उमीदों पर खरा उतरना होगा कुल्दीब को टीम में शमी जैसा धाकर गेनवास की अस्थान पर जगा मिलेगी ऐसे में कुल्दीप का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहता है तो फिर रोहित की टीम चैन पर सवाल उठेंगे सवाल पूछा जाएगा कि शमी जैसे गेनवास को आपने टीम से बाहर क्यों रखा वहीं कुल्दीप यादब को अगर टीम में नहीं शामिल किया जाता है तब भी रोहित से सवाल दागे जाएंगे क्योंकि कुल्दीप ने हाल्या मैचों में दमदार प्रदर्शन किया है कुल्दीप ने इशे कप में नौ विकेट चटकाए थे वो मैन आप दे सीरीज थे गिनबाजी नहीं बल्लेबाजू इभी लेक के रोहित ने जहन में कई तरह के सवाल आ रहे होगे श्रेय सेयर या सूरी कुमार यादब में किसे मौका दिया जाए श्रेय सेयर और ऑस्ट्रीला के खिलाफ सीरीज में शतक जड़े थे टीम इंडिया की जीत में उनकी इन पारियों के एहम योगदान रहा था मुकाबले से पहले सूरी कुमार ने शुक्रुवार को नेट्स में प्रैक्टिस किया सूरी कुमार यादब ने दो अलग-अलग सेशन में बल्लेबाजी का प्रैक्टिस किया और इस दोरान उने टी-ट्वेंटी अंदाज में बेख़ॉफ बल्लेबाजी की भारतिय कप्तान रोहित शर्मा इस दोरान नेट्स कर रहे हैं खिलाडियों पर करी नजर भी रखे हुए हैं सूर्य कुमार ने नेट्स सत्र पर अपने टी-ट्वेंटी प्रारूप के शॉट्स पर ध्यान दिया वा कलाई की मदद से स्क्वाइर के छेत में शॉट्ट लगाने के साथ बाई हाथ के थ्रोडाउन एक्सपर्ट नुवान की गेंदो पर सुपला शॉट भी खेलते दिखे वा एक नेट पर अपना सत्र पूडा करने के बाद दूसरे नेट पर अभ्यास करने लगे यह हो सकती टीम इंडिया की प्लेइंग 11 और भी स्पोर्ट से जोड़ी अपडेट के लिए देखते रीएफेक्ट इंडिया स्पोर्ट